हेलो फ्रेंड्स, आज हम घर पे ऐसी recipe बना रहे हैं जिसे आप कई बार रेस्टोरेंट, चाइनीज़ रेस्टोरेंट में जाके खाते हैं और वो बहुत महँगी मिलती है डिश। तो आज हम इसे आसानी से घर पे बनाएँगे और एकदम शुद्ध तरीके से। तो चलिए फटाफट वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक शिमला मिर्ची डाइसेस में कट कर ली है, एक प्याज को डाइसेस में कट कर लिया है और मैंने homemade पनीर ले लिया है, इसे भी डाइसेस में कट कर लिया है। अब करते हैं आगे का प्रोसेस। तो अब मैंने हाफ़ टेबल स्पून मैदा ले लिया है, हाफ़ टेबल स्पून ही कॉर्नफ्लोर ले लेंगे और पहले इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स करके हम इसको पनीर पे डाल लेंगे। पनीर को पहले इससे कोट करेंगे। पनीर इससे अच्छे से कोट हो जानी चाहिए। अब आप चाहें तो इसमें रेड चिली पेस्ट डाल लें। मैं इसमें रेड चिली पाउडर डाल रही हूँ। दोनों में से आपको जो पसंद हो वो डाल लें, बस ज़्यादा सौगी नहीं होना चाहिए वरना ये पकौड़े की तरह बन जाएँगे। तो पहले वो ड्राई इंग्रेडिएंट हमने मिक्स कर लिया। अब इस पर हम रेड चिली पाउडर डाल के मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको recipe पसंद आ रही हो तो इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट करके भी बताएँ कौन सी सिटी से आप मेरा वीडियो देख रहे हैं। और अगर कोई recipe देखना चाहते हैं तो वो भी बताएँ, मैं ज़रूर ट्राई करूँगी बनाने की। अब पनीर को फ्राई करने के लिए ऑयल मीडियम हॉट होना चाहिए, फ्लेम भी मीडियम होनी चाहिए और पनीर को हम अच्छे से क्रिस्पी फ्राई कर लेंगे। अलट पलट के इसको अच्छे से फ्राई कर लें। तो अब मैंने दूसरे पैन में ज़रा सा ऑयल ले लिया, ये मैंने एक छोटा चम्मच ऑयल लिया है और फ्लेम मैंने हाई रखी है। ऑयल गर्म होने पर हम इसमें डाइसेस में कटे हुए प्याज डाल लेंगे। हाई फ्लेम मैंने इसलिए रखी है ताकि इसमें थोड़ा स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए। तो एक बार प्याज को अच्छे से इसमें फ्राई कर लेंगे हम, हल्के ब्राउन स्पॉट आ जाए इसके ऊपर। ये देखिए, अब हम इसमें कटी हुई शिमला मिर्ची डाल लेंगे और उसे भी ऐसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि कोई भी सब्ज़ी कच्ची ना रहे और उसमें स्मोकी सा फ्लेवर आ जाए। तो दोनों ही अच्छे से फ्राई हो गए। अब इसमें हम सॉसेज डालेंगे। तो सबसे पहले मैं इसमें एक table spoon red chilli paste डाल रही हूँ। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले लें, अगर आपको तीखा पसंद है तो ज़्यादा ले लें। एक टेबल स्पून ही मैं इसमें सोया सॉस डाल रही हूँ। पहले इन दोनों को मिक्स कर लेंगे, फिर हम इसमें एक टेबल स्पून टमाटर सॉस डाल लेंगे, इसे भी मिक्स कर लेंगे और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल लेंगे ज़रा सा, क्योंकि सॉस में भी पहले से ही नमक है तो नमक उसी हिसाब से डाल लें आप इसमें।
अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हमारी क्रिस्पी फ्राई की हुई पनीर डाल लेंगे और पनीर को भी अच्छे से इन सभी में मिक्स कर लेंगे, सारे वेजीज में और सॉस में। और ये मिक्स होने के बाद हम फ्लेम को ऑफ़ कर लेंगे। अब मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर लिया है और ऑफ़ करने के बाद मैं इसमें एक टेबल स्पून वाइट विनेगर डाल रही हूँ। और अब इसे भी मिक्स कर लेंगे और इसे गर्मा गर्म ही सर्व करेंगे। अब फ्रेंड्स, आप चाहें तो इसे बच्चों के टिफ़िन में दें, लंच बॉक्स में, या फिर आप इसे शाम की छोटी मोटी भूख के लिए बनाएँ, लेकिन कमेंट करके बताना ना भूलें recipe आपको कैसी लगी। तो आप भी बस इसे आसानी से chillipaneer को घर पे बनाइए और इसे गर्मा गर्म ही इंजॉय कीजिए। Thank you.